सबसे पहले तो आप सभी को नए वर्ष और दीपावली की ढेरों शुभकामनाएँ और ये नया साल आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखमय हो और आपके जीवन में बहुत सारी खुशियाँ ये लेकर आए। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं irctc की, यानी Indian railway catering and tourism corporation limited की। स्टॉक में कल बड़ी गिरावट हुई और उसके बाद में लोगों को समझ में नहीं आ रहा है क्या स्टॉक में से बाहर निकला जाए, क्योंकि पहले ऑलरेडी बहुत अच्छी तेज़ी बन चुकी है, अब स्टॉक ने करेक्शन देना शुरू किया है, तो क्या स्टॉक बहुत नीचे जाने वाला है, क्या जो क्रेज था वो खत्म हो गया या फिर इसमें बड़ी तेज़ी बनने वाली है। तो फ्रेंड्स, बहुत सारी बातें हैं जो इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। इनके एमडी चेयरमैन की तरफ से बहुत सारे बातें कही गई है जिसका बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इफेक्ट देखने को हमें आगे मिल सकता है और जिसके दम पे कह सकते हैं कि स्टॉक फिर से एक बार तेज़ी के साथ आगे बढ़ सकता है। लेकिन फिलहाल एट प्रेजेंट में क्या सिचुएशन बन रही है, क्या इस समय हमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि जो स्प्लिट का क्रेज था वो तो खत्म हो चुका है, स्टॉक की प्राइस नीचे आ चुकी है, क्या आप फिर से ये फोर डिजिट में जाने वाला है या फिर ये स्टॉक धीरे धीरे फाइव हंड्रेड की तरफ आएगा। तो उन सारी संभावनाओं को इस वीडियो के माध्यम से तलाशेंगे और जो इन्होंने रिजल्ट पेश किया है वो रिजल्ट कैसा है उसको भी जानेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। कल स्टॉक ओपन हुआ 840 पर, हाई बनाई 848 की, लो है 815 का और अंत में 819 पर करीब 3.41% डाउन पर इसने क्लोजिंग दी है। काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई। एक बार बीएसई की बात कर लेते हैं तो फाइव लाख टेन थाउजेंड का वॉल्यूम हुआ, सामने one lakh seventy seven thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का percentage thirty four point seven two percent है। एनएससी की बात कर लेते हैं, one crore eighty eight thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने thirty lakh ninety five thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का percentage thirty point six eight percent है। फ्रेंड्स, दोनों एक्सचेंज में ठीक ठाक कामकाज हुआ है और एक बार हम इसके वॉल्यूम को एनालिस कर लेते हैं। पिछले एक महीने पहले इसका टू करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम हुआ था और इसका परसों फिफ्टी फाइव लाख का वॉल्यूम था, कल इसका वन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम वापस दुगुना हुआ है, जो एक अच्छी बात है। लोगों का रुझान अभी बना हुआ है स्टॉक की तरफ। इसने अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट पेश कर दिया, रिजल्ट बहुत ही शानदार है। कंपनी ने क्वार्टर टू में टोटल अपनी इनकम 421.06 करोड़ रुपीस की बताई है, जो अप है 63.24% पिछले क्वार्टर से, यानी जून क्वार्टर से। क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 257.94 करोड़ रुपीस थी, तो ज़बरदस्त जंप देखने को मिला हमें।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और 287.27 परसेंट के ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है पिछले साल सेम क्वार्टर से। पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 108.73 करोड़ रुपीज़ की थी और कंपनी ने net profit after tax 158.57 crore rupees का बताया। तो आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देख लो या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, तो इनके कारोबार में ज़बरदस्त हमें जंप देखने को मिल रहा है, जिससे एक बात समझ में आ रही है कि गाड़ी बिल्कुल पटरी पे आ चुकी है। अब रेलवे का ये शेयर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगा और आपके निवेश को कई गुना बढ़ा देगा। अब फिर से स्प्लिट के बाद तेज़ी से बढ़ने के लिए तैयार हो चुका है, क्योंकि जो आंकड़े हैं वो ये इशारा कर रहे हैं कि कंपनी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। और इसी बात को लेकर जो इनकी चेयरमैन और एमडी है रजनी हसीजा, उनकी तरफ से बहुत सारी बातें कही है। उन्होंने जो इंटरव्यू दिया धमाकेदार, उसमें बहुत सारी उन्होंने बात क्लियर कर दी है। एक बात उन्होंने सबसे बड़ी जो कही है कि वो आने वाले समय में irctc की जो कन्वीनियंस फ़ीस है उसमें बढ़ोतरी नहीं करने वाले हैं। फिलहाल उनकी तरफ से कहा गया है कि हम जिस तरह से अपना रिवेन्यू जनरेट कर रहे हैं वो काफ़ी है हमारे बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए और हमारी जो भी एक्सपेंडिचर है उसके माध्यम से पूरे हो सकते हैं, इसलिए हम अब अपनी कन्वीनियंस फ़ीस नहीं बढ़ाएंगे, उसमें चार्ज में कोई बढ़ोतरी की संभावना अभी फ़िलहाल नहीं है, क्योंकि हम अपने अच्छे से अपने कारोबार को संभाल रहे हैं और हम सारे अपने जो भी आवश्यकता है उसको इस माध्यम से पूरी कर सकते हैं। फ़िलहाल इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ उन्होंने जो सबसे बड़ी बात कही है कि फ़िलहाल जो है हमारे बिजनेस में हमें अब ग्रोथ देखने को मिल रही है, क्योंकि जो पहले ट्रैवलिंग होती थी वो नीड बेस्ड ट्रैवलिंग थी, यानी जो लोगों की ज़रूरत थी उसी के हिसाब से वो ट्रैवलिंग करते थे, लेकिन अब वो थीम बेस्ड ट्रैवलिंग कर रहे हैं, यानी अब वो प्लान कर रहे हैं अपने वेकेशन के लिए, यानी अपनी तरफ से छुट्टियां मनाने के लिए वो ट्रैवलिंग कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए एक बड़ा अब एक स्कोप बन रहा है और जो हमारी बुकिंग है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। तो हमारे लिए और जो ऑफलाइन ट्रांजैक्शन है उसकी उसकी जगह पे ये कोविड के बाद में उसकी जगह ले ली है ऑनलाइन बुकिंग ने, और इसका सीधा फ़ायदा हमको मिल रहा है, क्योंकि इससे पहले कोविड के पहले लोग सिर्फ ऑफलाइन बुकिंग ज़्यादा करते थे, लेकिन अब वो सिनेरियो चेंज हो चुका है, अब लोग ऑनलाइन बुकिंग करना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और इसका सीधा फ़ायदा हमें मिल रहा है। तो एक तरह से उन्होंने कहा है कि हमारा बिजनेस अब पहले से ज़्यादा अच्छे से सर्वाइव कर पाएगा और अच्छे से आगे बढ़ पाएगा, क्योंकि लोगों का रुझान अब ऑनलाइन टिकटिंग की तरफ आ चुका है। दूसरी तरफ उनका कहना है कि फ़िलहाल हम ready to eat food he supply कर रहे हैं, यानी कोविड के प्रोटोकॉल जो चल रहे हैं उसकी वजह से फ़िलहाल हम वो ready to eat food he supply कर पाए ट्रेनों में, और इस वजह से हम चाहते हैं कि जो टेरिफ में हम बढ़ोतरी करना चाहते हैं उसको फ़िलहाल हमने रोका हुआ है, क्योंकि एक बार सब कुछ सेटल हो जाए और सब कुछ नॉर्मलाइज होने के बाद में ही हम अपनी जो फीस है उसमें बढ़ोतरी की संभावना तलाश रहे हैं, क्योंकि चार्ज हमें बढ़ाने होंगे क्योंकि खर्च हमारे बढ़े हुए। लेकिन फ़िलहाल जब तक ये जो सर्विस है, यानी जो रेडी टू ईट फूड की जो सर्विस चल रही है, तब तक हम इसमें अब बढ़ोतरी नहीं करेंगे। दूसरी तरफ उनका जो ई टिकटिंग का बिजनेस है वो बिजनेस बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और इसमें उनको काफ़ी अच्छी उनकी कमाई भी हो रही है। यानी उन्होंने जो अपने आंकड़े पेश किए उसके हिसाब से उनकी जो ई टिकटिंग की जो सुविधा है उसके अंदर अगस्त में उनकी जो टिकट थे वो करीब 3.43 करोड़ रुपीज़ टिकट बिके थे और सितंबर में वो बढ़कर 3.82 करोड़ रुपये तक पहुंच गए और उनका जो, जो अंदाज़ा है वो 3.95 करोड़ रुपये तक अक्टूबर में जा सकता है। तो लगातार उनका जो है टिकट का बुकिंग का जो आंकड़ा है वो लगातार बढ़ रहा है, जो उनके लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव सिग्नल है। यानी आप देख लो लगातार हर महीने इनका जो टिकट बुकिंग का आंकड़ा बढ़ रहा है और आगे फेस्टिवल सीजन है उसके हिसाब से उनको लग रहा है कि उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है आगे भी। और सारे के सारे जो जो क्लास है वो सारे फुल जा रहे हैं फ़िलहाल और रेलवे उनको फ़िलहाल बहुत ज़्यादा मुनाफा दे रही है टिकट के माध्यम से। तो उनकी तरफ से जो कहा गया है कि उनका ड्रिंकिंग वाटर का बिजनेस है, साथ में उनका जो ई टिकट का बिजनेस है वो बहुत तेज़ी से अच्छा उनको रिटर्न दिला रहा है और साथ में उनका जो कुकिंग का बिजनेस है वो उसमें भी लॉस की धीरे धीरे कमी आ रही है। तो आने वाले समय में हमको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने की संभावना बन रही है। तो इस तरह से उन्होंने जो सारी बातें कही उससे एक बात समझ में आ रही है कि irctc का बिजनेस बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगा और इसके शेयर की प्राइस भी काफ़ी अच्छी बन सकती है और इसलिए इसमें निवेश आपको करना चाहिए। तो 258 इसका 52 वीक का लो है और 1279 इसका 52 वीक का हाई है। फिलहाल स्टॉक फ्रेंड्स फिलहाल स्टॉक आपको 819 पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये जो गिरावट हुई थी उसके पीछे वजह थी कि सरकार ने कन्वीनियंस फीस के अंदर 50-50 शेयरिंग की बात कही थी और वहाँ से स्टॉक के अंदर बड़ा क्रैश हो गया था और फिर स्टॉक नीचे आ गया था और फिलहाल स्टॉक आपको नीचे की तरफ ही दिखाई देगा। ये इसने अपना लो भी बनाया था छः सौ रुपये का, लेकिन बाद में जब सरकार की तरफ से कह दिया गया कि उन्होंने अपने कदम पीछे खींच लिए तो उसकी प्राइस फिर बढ़ी। तो फिलहाल स्टॉक आपको 800 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। निवेश आपको करना चाहिए। इस स्टॉक ने रिटर्न अपना एफडी से शानदार दिया है। एंट्री पॉइंट बहुत अच्छा है क्योंकि स्टॉक फिलहाल ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और साथ में इसके ऊपर कोई भी फिलहाल रेड फ्लैग नहीं है, नहीं ये A S M G S M की लिस्ट में नहीं है। ये इसके लिए एक अच्छी बात है। फ्रेंड्स अगर हम इसके फाइनेंशियल ट्रेंड को चेक करें तो लगातार कंपनी प्रॉफिट में बात करें 2018 की तो कंपनी को 1.57 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू मिला था और प्रॉफिट हुआ था कंपनी को 0.22 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। 2019 की अगर बात करें तो 2000 करोड़ रुपीज़ का इनको रेवेन्यू मिला था और इनका प्रॉफिट हुआ था 0.31 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। 2020 में रेवेन्यू इनका 2.34 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया था और इनका प्रॉफिट 0.51 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया। लेकिन 2021 में कोविड ने बिजनेस है उस पर काफ़ी ज़्यादा असर किया और आपको पता ही था लॉकडाउन की वजह से सारी रेलवेज़ की सुविधा बंद थी और इस वजह से इनका रिवेन्यू घटकर 0.91 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक आ गया है और इनका प्रॉफिट 0.19 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक आ गया है।
लेकिन इस बार जो रिजल्ट पेश किया वो बहुत ही दमदार है और जिसके दम पे कह रहे हैं कि आने वाले समय में जो इनका रिवेन्यू है 2020 से भी आगे बढ़ जाएगा, क्योंकि इनका बिजनेस लगातार अच्छा बन रहा है और कंपनी लगातार बहुत सारे नए फूड स्टॉल ओपनिंग कर रही है और इनका ई टिकट का बिजनेस तो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, जिससे कह सकते हैं यह स्टॉक आने वाले समय कमाल करेगा और बहुत जल्द स्टॉक फिर से आपको फ्रेंड्स ये थ्री थाउजेंड तक जाता हुआ दिखाई देगा। इस समय आपको निवेश का जरिया बनता है, निवेश आपको इसमें करना चाहिए। लेकिन एक बात का और ध्यान रखें, बाजार में बड़े करेक्शन की संभावना बन रही है, हो सकता है दिवाली के बाद में करेक्शन आए, तो आप इसमें जितना आपको इन्वेस्टमेंट करना उसका 40 से लेकर 50 परसेंट ही करें। अगर करेक्शन आ भी जाता है तो आप निचले लेवल से फिर उसमें एवरेज कर सकते हैं, जिससे आपकी बाइंग प्राइस नीचे आ जाएगी। तो इस तरह से आप निवेश करें, लेकिन करें ज़रूर, ये बहुत अच्छा स्टॉक है और इस तरह से कंपनी का कारोबार तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। ये स्टॉक फिर आपको बहुत अच्छा रिटर्न देगा पिछले दिनों जैसा इसने दिया है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.